नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आप सभी ने ना कई तरह के पुलाव खाए होंगे, पर जो मैं आज आपके साथ पुलाव की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही अलग है। देख सकते हैं ये जो बीट होता है ना, बच्चे हो या बड़े, इसे काफ़ी कम खाना पसंद करते हैं। एक दो हम बीट के टुकड़े खा लेते हैं, वो भी सलाद के तौर पर, और उसमें भी हम मुंह बिगाड़ते हैं। पर आज जो मैं आपको पुलाव बताने जा रही हूँ ये पूरा का पूरा बीट का है। अब आप ऐसा नहीं सोचना कि ये अजीब लगेगा, खाने में अच्छा नहीं लगेगा। हाँ, मैंने बनाया तो मैं इसकी तारीफ़ कर रही हूँ, ऐसा भी नहीं है। ये पुलाव सच्ची में इतना टेस्टी लगता है ना जिसकी कोई हद नहीं है। जब आप इसे बनाकर खाएंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये बीट का पुलाव है। तो चलिए इतनी तारीफ़ कर लिए तो बना भी लेते हैं। उसके लिए यहाँ पर आपको चाहिए एक बीट। आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी बड़ी साइज़ का लिया, अगर छोटे तो आप दो लीजिएगा। और बीट के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं, तो हर कोई इसे ले सकता है और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे आप इसे गूगल करके देख ही सकते हैं। तो उसके लिए बीट को अच्छे से वॉश कर ले, छिलका निकाल ले, उसे कद्दूकस कर ले, यानी कि ग्रेट कर ले। उसके बाद आज ये जो पुलाव है ना, आज हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे। तो प्रेशर कुकर के अंदर दो चम्मच तेल डाल दें। जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच जीरा, वो चटकना शुरू हो जाए तो दो प्याज कटे हुए और दो हरी मिर्ची कटी हुई। प्याज को ज़्यादा लाल होने तक ना भूने, नहीं तो वो जला हुआ स्वाद अच्छा नहीं लगता है। बस एक से दो मिनट तक भून ले ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। फिर ये ग्रेट की हुई बीट आपको डाल देनी है। और बीट का जो इतना बढ़िया नेचुरल कलर आता है ना, तो यहाँ पर बस बीट को भी आपको एक से दो मिनट तक लगभग भून लेना है। उसके बाद इसके अंदर आपको डाल देना है दो कप चावल, बासमती, छोटे बड़े जो आपके घर पे हो वो आप ले सकते हैं। तो मैंने ये दो कप चावल को अच्छे से पानी से, तीन से चार पानी से वॉश कर लिया था, उसके बाद ही डाला है। तो इसे हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे बीट के अंदर। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे दो कप पानी। तो दो कप पानी डालने के बाद फिर से मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इसके अंदर मैं डाल रही आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। फिर भी आप अपने स्वाद के अनुसार मसाले और नमक डाल सकते हैं। थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे, मिक्स करके इसे ढककर दो से तीन विसल आने तक पका लेंगे। दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए, उसके बाद ही ढक्कन को खोले। और आप देख सकते हैं इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है। गर्मा गर्म खिला खिला हमारा ये बीट का पुलाव बनकर तैयार है। तो अगर ऐसे बीट नहीं खाया जाता है कच्चा, तो आप इस तरह से बनाकर खाइए। हमें तो वैसे भी ना इसमें से जो हमें मिलना है वो तो पुलाव के तौर पर भी मिल जाएगा। अब आप चाहे इसे ऐसे ही खाएं या दही या अचार के साथ, पता तो नहीं चलेगा, ये मेरी गारंटी है कि ये बीट का पुलाव है। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कैसी लगी रेसिपी। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.